हेलो फ्रेंड्स, पूजा की Annapurna Rasoi में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, पूजा की Annapurna Rasoi में आज हम बनाने वाले हैं सोयाबीन और आलू की सब्जी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल गर्म कर लेंगे और सोयाबीन को हम उसमें डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये सोयाबीन को हमने उबाल लिया था, आलू भी हमने बॉईल कर लिया था। अब इसके साथ में हम दोनों को फ्राई कर लेंगे। सॉल्ट डाल देंगे उसमें, टर्मरिक पाउडर डाल के फिर से हम उसे अच्छे से मिलाएंगे फ्राई करके, और फिर हम उसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद इसी कढ़ाई में हम तेल गर्म करके उसमें जीरा, हींग और दालचीनी डालकर प्याज डाल देंगे। प्याज डाल के अब हम उसे फ्राई कर लेंगे। जब प्याज हमारा फ्राई हो जाता है तो अब हम इसमें कटे हुए टमाटर भी डाल देंगे। प्याज और टमाटर को अच्छे से जब फ्राई हम कर लेते हैं उसके बाद हम इसमें पेस्ट डालेंगे। हमने पेस्ट बना लिया था प्याज, टमाटर, अदरक और लहसुन का। इससे ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है। अब इसके साथ में हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। मसालों में हम इसमें नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गर्म मसाला, ये सभी डालकर हम फ्राई करेंगे। और थोड़ा हम इसमें अच्छा कलर आने के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे। और इसमें सबसे अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों, ये जो हम लहसुन की कलियां लिए हैं उसकी, उसको भी हम उसमें डाल देंगे। जो सोयाबीन और आलू हमने फ्राई किए थे उसको भी अब हम इसमें डाल देंगे। डाल के फ्राई करके हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी डालकर अब हम इसमें पानी हमें थोड़ा कम लग रहा है, थोड़ा और पानी हम डाल देते हैं इसमें। पानी डालकर अब हम इसे ढक देंगे और अच्छे से पाँच से छः मिनट हम इसे पकाएंगे। अब इसमें अच्छे से उबाल आ गया है दोस्तों, आप देख सकते हो। अब हम इसमें दो तीन हरी मिर्च डाल देंगे और हम इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती डाल के अब हम इसे सर्व कर लेंगे। सो गाइज, हमारी सब्जी बनकर तैयार है। तो आपको मेरे सोयाबीन और आलू की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।